कैपेसिटी ऑफ lungs, फेफड़ों की क्षमता, हम कितनी हवा सांस में ले सकते हैं। जब आप अपनी छाती पर हाथ रखते हैं और गहरी सांस लेते हैं तो आप अपनी छाती को फूला हुआ महसूस कर सकते हैं। इसका कारण है आपके फेफड़ों में हवा भर जाना और इसलिए वे एक हवा भरे हुए गुब्बारे की तरह फूल जाते हैं। तो हमारे फेफड़े कितनी हवा को धारण करने में सक्षम होते हैं? फेफड़ों की क्षमता ज्ञात करने के लिए हमें चाहिए एक यू आकार की कांच की ट्यूब या नली, एक सीधी कांच की ट्यूब, मापन सिलेंडर, पाँच लीटर की एक बोतल ढक्कन सहित, बड़ा टॉफी का डब्बा, एमसील और एक छोटी बाल्टी या बर्तन। यदि कांच की ट्यूब उपलब्ध नहीं है तो आप किसी भी पतली पारदर्शी ट्यूब जैसे कि पेट्रोल की ट्यूब का इस्तेमाल कर सकते हैं। यदि आप पेट्रोल की ट्यूब का इस्तेमाल कर रहे हैं तो एक ट्यूब को सीधा रखें ताकि विद्यार्थी उसमें हवा फूंक सके और दूसरी ट्यूब को मोड़ लें ताकि विस्थापित पानी का निकास हो सके। पाँच लीटर की बोतल को पानी से पूरा भर लें और यू ट्यूब का निकास नली के नीचे एक बर्तन या छोटी बाल्टी रख दें। किसी भी एक विद्यार्थी को मंच पर बुलाएँ और उसे गहरी सांस लेने के लिए कहें। अब वह सांस द्वारा ली गई सारी हवा को कांच की ट्यूब में फूंक कर निकाल दें। विद्यार्थी द्वारा हवा बाहर निकलते ही बोतल का पानी बाल्टी में विस्थापित हो जाता है। मापन सिलेंडर का इस्तेमाल करके विस्थापित हुए पानी को मापें। गतिविधि को तीन बार दोहराएँ और औसत मान निकाल लें। यदि समय अनुमति दे तो गतिविधि को अलग-अलग विद्यार्थियों के साथ दोहराएँ और डाटा की तुलना करें। विस्थापित किए गए पानी का आयतन पहली ट्यूब में हमारे द्वारा छोड़ी गई हवा के आयतन के बराबर है। इस प्रकार हमने हवा की उस मात्रा का मापन किया है जिसे कि हम सांस के द्वारा छोड़ने में सक्षम हैं। सामान्य श्वास के दौरान हम लगभग शून्य दशमलव चार लीटर हवा लेते हैं। एक गहरी सांस में हम तीन दशमलव पाँच लीटर तक हवा ले सकते हैं। ओलंपिक तैराक माइकल फेल्प्स, जिसे कि दुनिया का सबसे तेज तैराक कहा जाता है, कि फेफड़े की क्षमता बारह लीटर है। फेफड़ों की क्षमता जितनी अधिक से अधिक होगी, उतनी अधिक हवा हम सांस के द्वारा ले सकते हैं। हम सांस के द्वारा जितनी अधिक हवा लेंगे, खाने के ऑक्सीकरण के लिए उतनी ही अधिक ऑक्सीजन मिलेगी और हमारी ऊर्जा भी उतनी ही ज़्यादा होगी। सवाल जवाब।
तो हम अपने फेफड़ों की क्षमता में सुधार कैसे कर सकते हैं? यह रोचक है कि योग का भारतीय दर्शन बहुत कुछ सही ढंग से सांस कैसे ले पर केंद्रित है। प्राणायाम एक बुनियादी योग है जो कि सांस की तकनीक में सुधार लाने पर केंद्रित है। फेफड़ों की क्षमता में सुधार करने का अन्य तरीका व्यायाम, जो कि हमारी अनायास गहरी सांस लेने का कारण बनता है, और ध्यान करना है, जिसमें कि हम नियमित और गहरी सांस पर ध्यान केंद्रित करते हैं।